नमस्कार, मी धनंजय साखरकर. आपण पाहतात NavaRashtra NavVarta. आज आपल्यासोबत आहे इन्कम टॅक्स प्रॅक्टिशनर, लहान वयात ज्यांनी विदर्भात आपलं एक वेगळं नाव, आपलं वेगळं अस्तित्व निर्माण केलं आहे, असे प्रतीक विराणीजींना. सर नमस्ते.
नमस्कार।
सर, छोटी ही उम्र में आपने एक अपना अलग नाम maharashtra में बोलिए कि एक इन्कम टैक्स में अलग नाम किया, कैसे किया? क्या शुरुआत से ही अपने को एडवोकेट बनना था?
जी, मैं बचपन से, मेरे फादर खुद एक टैक्स लॉयर्स थे। बचपन से यही देखते आ रहा था कि टैक्सेशंस के प्रॉब्लम कैसे हुआ करते थे। बचपन में लोग बच बचपन में खेलते हैं। मैं मेरा काफ़ी समय ऑफिस में बी-, बिताया मेरे फादर के साथ। देखा करता था कि मेरे फादर कैसे क्लाइंट्स को हैंडल किया करते थे, कैसे टैक्सेशंस के प्रोविजंस को उसमें अमल किया करते थे। और बचपन से एक था कि कुछ करना है तो एक ऐसा करना है कि फादर जैसा मैं भी कुछ अच्छा बन पाऊँ। जस्ट because of here मैं अपने फादर की वजह से आज यहाँ इतनी अच्छी जगह पे पहुँचा हूँ। जी,
2023 में जो इन्कम टैक्स में बदलाव आए, लोगों को क्या फ़ायदा हुआ उससे?
काफ़ी फ़ायदे आ रहे हैं। हर साल बजट आ रहा है, हर साल फ़ायदा लोगों को मिल रहा है। निश्चित रूप से करदाताओं का आय में भी बढ़ोतरी हो रही है और टैक्सेशन में भी सरकार कुछ ना कुछ उन्हें राहत देते जा रही है। 2023 का अगर हम बजट देखा जाए तो पिछले कुछ समय से ऐसा कुछ था कि जिसकी ज़रूरत करदाताओं को ज़्यादा थी, जैसे स्टैंडर्ड डिडक्शन की बात थी। तो पिछले अगर हम नए रिजिम में इन्कम टैक्स ने एक ओल्ड और एक नए रिजिम की शुरुआत की, जिसके अंदर में स्टैंडर्ड डिडक्शन का बेनिफिट नहीं दिया गया था 50,000 का। तो सबसे बड़ी चीज़ तो मुझे यही लगता है कि इन्कम टैक्स ने जो उसे 50,000 का अलाउ करके एक कॉमन सिटीजन्स को जो उसका बेनिफिट दिया है, बहुत अच्छा दिया है। और दूसरा जो टैक्स रेट स्लैब्स जो बढ़ाया है, जो 5 लाख से 7 लाख किया है, ये भी बहुत अच्छी बात है। इससे काफ़ी टैक्स पेयर खुश है और बेनिफिट मिल रहा है टैक्स पेयर्स को। तो बहुत अच्छी इन्कम टैक्स ने पहल की है एक कॉमन सिटीज़न और एक टैक्स पेयर की तरफ।
इन्कम टैक्स में सर दो रिजीम में टैक्स पेयर को बांटा गया है, क्या ये सही है और क्या टैक्स पेयर को उससे कोई फ़ायदा है?
जी, ये जो दो रिजिम इन्कम टैक्स द्वारा इंट्रोड्यूस जो किए गए हैं, ओल्ड रिजिम और न्यू रिजिम, ये बहुत फ़ायदेमंद है।
जी।
जैसे एक टैक्स पेयर की इनकम होंगी उसको उसके अकॉर्डिंग टैक्स देना है।
बिल्कुल।
और सबसे ज़्यादा फ़ायदा तो एक सैलरीड पर्सन को है, क्योंकि वो कभी भी ऑप्ट इन और ऑप्ट आउट कोई भी रिजिम से अंदर हो सकता है।
जी।
तो इसका एक फ़ायदा यही है कि मान लीजिए अगर आपकी आय, आय में अगर आपका कोई इन्वेस्टमेंट ना हो, जैसे एल आई सी हो, हेल्थ इंश्योरेंस हो, जो कुछ हो, अगर आप नहीं है और आपको ऐसा लगता है कि मेरी आय 7 लाख तक है या जो भी एक्स वाई जेड है वहाँ तक का मुझे कोई टैक्स नहीं देना है, तो आप एक न्यू रिजिम के अंदर में जाके आप विदाउट एनी टैक्स आप लीगली पूरा का पूरा आप एक बेनिफिट ले सकते हैं।
जी।
पर हाँ, मैं एक ज़रूर कहूँगा कि अगर मान लीजिए अगर आपकी इनकम बड़ी है, आपकी इनकम 10 लाख 15 लाख से ज़्यादा है और जहाँ पे आपका इन्वेस्टमेंट्स भी फुल है ए टी सी के अंदर में, A T C C D, A T D जैसे ऐसे अनेक अनेक प्रकार के प्रावधान है जिसके अंदर में आप इन्वेस्टमेंट करके टैक्स का लाभ ले सकते हैं। तो मैं निश्चित रूप से यही कहूँगा कि ओल्ड रिजीम के अंदर में जाकर बड़े टैक्स पेयर्स का फ़ायदा हो सकता है, बाकी छोटे जो टैक्स पेयर्स हैं उन्होंने न्यू रिजीम को ऑप्ट करके अपना टैक्स लीगल तरीके से बचाना चाहिए।
आने वाले बजट में सर कि ऐसा क्या प्राविधान होना चाहिए कि जिसको सर्वसामान्य लोगों को फ़ायदा हो, वो आपको लगता है?
जी, सबसे पहले तो मैं अगर बजट 2024 की अगर हम बात करें तो मैं सरकार से एक चीज़ ज़रूर कहना चाहता हूँ और ये अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू रखना चाहता हूँ कि उन्होंने सबसे पहले जो इन्वेस्टमेंट्स जो क्राइटेरिया दिया है जिसके तहत उनको टैक्स सेविंग्स मिलता है उसको उन्होंने बढ़ाना चाहिए। मान लीजिए आज एटीसी अगर 1.5 लाख है तो उसे कई कई हद तक जाके 2 लाख 2.5 लाख, देखिए अगर इन्वेस्टमेंट बढ़ता है तो इनकम अपने स्पेंड, अगर एक टैक्स पेयर जो है वो अपने स्पेंडिंग के ऊपर में ध्यान रखेगा, इससे उन्हें और अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी इन्वेस्टमेंट्स करने के लिए, सेक्टर्स में बूम आएगा, इससे कई फ़ायदा है इन्वेस्टमेंट्स करने से। तो इसका एक पहला यही मेरा कहना है कि आप ए टी सीज़ को बढ़ाइए, ए टी डी को बढ़ाइए, थोड़ा-थोड़ा करके तो भी बढ़ाना सरकार का ये अनिवार्य स्टेप होना चाहिए। दूसरा बात है कि जो नेशनल फेसलेस असेसमेंट सेंटर जो सरकार द्वारा इनकम टैक्स डिपार्टमेंट द्वारा जो चलाया जा रहा है, इसको कहीं ना कहीं कंट्रोल करना चाहिए, क्योंकि क्या हो रहा है, एक वन साइडेड बातें सुन के या फिर जो इनकम टैक्स के पास डिपार्टमेंट के पास जो इन्फॉर्मेशन आ रही है उसे ज-, ज-, बेस्ट जजमेंट करके उसे पास नहीं करना चाहिए।
इन्कम टॅक्स ने दो रिजीम में टैक्स पेयर को बांटा गया है, तो सर कौन सा रिजीम टैक्स पेयर के लिए फ़ायदेमंद होता है?
देखिए, इनकम टैक्स द्वारा जो ये पहल की गई है ये बहुत अच्छी है। सरकार ने जो दो रिजीम लाया है, एक ओल्ड रिजीम और एक न्यू रिजीम। ये ओल्ड रिजीम में क्या हुआ करता था, मान लीजिए आपकी जैसी आय होती थी वैसे आप टैक्स दिया करते थे, पर अब न्यू रिजीम के अंदर में ऐसा किया है कि मान लीजिए अगर आपकी आय 5 लाख है या 7 लाख है तो आपको वहाँ तक कोई एक रुपये टैक्स नहीं देना है, है ना। उसके अंदर में आप सीधा-सीधा आपको कोई डिडक्शंस के बेनिफिट नहीं होते, जैसे ए टी सी होता है, ए टी सी सी डी होता है, ए टी डी होता है, डोनेशंस होता है, एक्स वाई जेड जो कुछ होता है उसके बेनिफिट्स नहीं दिए जाते।
साध्या आणि सोप्या भाषेत आपल्याला ॲडव्होकेट प्रतीक विराणींनी टॅक्स पेयरच्या संबंधित सर्व जानकारी दिलेली आहेत. अशा न-, नवनव माध्यमातून आपण नवीन नवीन लोकांना रोज भेटणार आहोत. धनंजय साखरकर, NavaRashtra NavVarta, Chandrapur.